केदारनाथ धाम बर्फ के फाहों के आगोश में है। लगातार हो रही बर्फबारी ने केदार धाम को आधा ढक दिया है। बर्फबारी की वजह से ठंड बेहद बढ़ गई है। आलम यह है कि आसमान में छाए बादल छटने का नाम नहीं ले रहे। हालांकि वहां काम करने वाली संस्थाएं दिन भर बर्फ हटाने के काम में लगी हुई हैं। केदारधाम में ठंड का अंदाजा अब इस बात से लगा सकते हैं कि अधिकतम तापमान तीन दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान माइनस चार दशमलव सात डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। सुबह से लेकर शाम तक सूरज और बादलों की आंख मिचौली होती रही, लेकिन फिर भी आसमान में घने बादल छाए रहे। पूरे दिन बर्फबारी की संभावना बनी रही। इस दौरान आदि गुरु शंकराचार्य के समाधि स्थल का पुनर्निर्माण कर रही कार्यदायी संस्था वुड स्टोन कंपनी के मजदूरों द्वारा बर्फ सफाई का काम भी जोरों पर किया गया। निर्माण सामग्री के स्टोरों के साथ ही अन्य जगहों पर भी बर्फ की सफाई की गई। एक अनुमान के मुताबिक अगर फिर से बर्फबारी ना हुई तो पूरी तरह से बर्फ साफ करने में कम से कम दो दिन और लगेंगे। इसके बाद ही निर्माण का काम दोबारा शुरू हो पाएगा। हालांकि राहत की बात यह रही कि बीते दिनों भारी बर्फबारी की वजह से बंद पड़े ऊखीमठ चोपता गोपेश्वर हाईवे को दो हफ्ते बाद खोल दिया गया। चोपता में फंसी गाड़ियों को निकाला जा रहा है। गौरतलब है कि पिछले 22 जनवरी से शुरू हुई भारी बर्फबारी के बीच इस सड़क मार्ग को बंद कर दिया गया था। Video desk, Amar Ujala dot com.